हेलो एंड नमस्कार everyone, I am doctor Megha और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे विटिलिगो के बारे में कि अक्सर जब लोगों को वाइट पैचेस या विटिलिगो स्टार्ट होता है तो वो अपने डाइट में कुछ चीज़ें छोड़ देते हैं मिथ के चलते या इधर उधर से सुनते हुए, क्योंकि लोग जब आपको कोई भी बीमारी शुरू होती है तो लोग अपनी ओपिनियन देना शुरू कर देते हैं। जैसे कि इंडिया में ऑलमोस्ट हर एक इंसान बिना डिग्री के डॉक्टर है, तो उन चीज़ों को ना सुनते हुए, लोगों की बातें ना सुनते हुए आप कुछ भी ऐसा ना करें जो आपका विटिलिगो बढ़ा दे और उसको सिवियर कर दे। तो अगर आपको विटिलिगो हुआ है या शुरू हुआ है या विटिलिगो है तो आप कौन सी चीज़ें अपनी डाइट में ऐड करेंगे या अवॉइड करेंगे जिससे कि विटिलिगो बढ़े ना, स्प्रेड आउट ना हो और वो धीरे धीरे कंट्रोल होना शुरू हो जाए। तो सबसे पहले आपको डाइट में अवॉइड करना है maida. maida आप जितना अवॉइड करेंगे उतना आपका विटिलिगो बढ़ने से रुकेगा। मैदे के साथ साथ आपको अवॉइड करना है अरारोट। हम अक्सर जब क्रिस्पी चीज़ें बनाते हैं, पकौड़े या फिर ब्रेड रोल या फिर कुछ भी जो फ्राइड चीज़ें होती हैं, उसमें हम अरारोट यूज़ कर लेते हैं उसको एक कंसिस्टेंसी देने के लिए ताकि वो क्रिस्पी हो जाए या फिर टेस्टी बने। तो ऐसी चीज़ें आपको अवॉइड करनी है जिसमें अरारोट या maida यूज़ हो रहा है। आप अपने डाइट में जितना हो सके बेसन को इंक्लूड करें। बेसन आप जितना लेंगे डाइट में, चाहे बेसन के पराठे हैं, बेसन के चीले हैं, बेसन की सब्ज़ी है, तो अगर आप बेसन इंक्लूड करेंगे तो आपका जो विटिलिगो है वो बढ़ने से रुकेगा और आपके बॉडी को जितने भी रिक्वायर्ड मिनरल्स हैं जो डेफिशिएंट हो रहे हैं वो ठीक होने शुरू हो जाएंगे। तो बेसन के साथ साथ आप wheat ले सकते हैं, wheat में आप jowar ले सकते हैं, आप bajra ले सकते हैं। ये चीज़ें आपको अवॉइड नहीं करनी है। आपको जो अवॉइड करना है वो है maida, अरारोट। आप besan, गेहूं, jowar, bajra, इन सब की रोटी खिचड़ी बना के खा सकते हैं। अब मैं बात करूंगी कि ऐसी कौन सी चीज़ है जो आपके विटिलिगो को बढ़ने से रोकेगी और धीरे धीरे उसको कंट्रोल करेगी। आपके डाइट में आपको ऐड करने हैं प्रोटीन, क्योंकि जब विटिलिगो आपको हो रहा है और ये ऑटोइम्यून डिसऑर्डर है तो कुछ मेलेनिन प्रोडक्शन के लिए या मेलेनोसाइट्स को मेलेनिन इंक्रीज करने के लिए कुछ पर्टिकुलर अमीनो एसिड्स की ज़रूरत होती है। वो अमीनो एसिड आपको कहाँ से मिलेंगे डाइट में, सोर्सेज में? प्रोटीन से, क्योंकि अमीनो एसिड डेरिवेटिव है प्रोटीन का। तो अगर आप अपने डाइट में प्रोटीन ही नहीं लेंगे तो वो अमीनो एसिड रिलीज़ नहीं होंगे, जिससे मेलेनोसाइट्स मेलेनिन ढंग से रिलीज़ नहीं कर पाएंगे। तो वहाँ पर ज़रूरी है प्रोटीन एक रिक्वायर्ड अमाउंट में जाना। प्रोटीन की फॉर्म में आप जितना हो सके दाल खाइए, आप आ, कोई भी दाल, फॉर एग्जांपल आप मूंग दाल ले सकते हैं, आप अगर आपको गैस की प्रॉब्लम नहीं होती है तो आप उड़द दाल ले सकते हैं। बाकी मूंग दाल बहुत हेल्दी होती है, प्रोटीनिशियस होती है, तो आप जितना हो सके दाल खाइए प्रोटीन फॉर्म में। आप जितना हो सके lentils खाइए, आप जितना हो सके मशरूम्स खाइए, अगर आपको mushroom से कोई एलर्जी नहीं है तो।
आप जितना हो सके chickpeas खा सकते हैं, बीन्स खा सकते हैं। तो इन पर्टिकुलर प्रोटीन सोर्सेज को ऐड करके अपने फूड में आप अमीनो एसिड को नॉर्मल कर सकते हैं जो डेफिशिएंट हो रहे हैं, जिससे आपके मेलानोसाइट्स अच्छे से मेलानिन रिलीज करें। नेक्स्ट आपको जो चीज़ें खानी हैं वो होनी चाहिए zinc derivatives, क्योंकि विटिलिगो आप अपने आप में ही एक ऑटोइम्यून डिसऑर्डर है जिसमें मिनरल्स और विटामिन्स की डेफिशिएंसी हो जाती है मेलानिन के साथ साथ। तो अगर आप zinc को आप चाहें तो सप्लीमेंट से पूरा कर सकते हैं अपनी बॉडी में, लेकिन अगर आप सप्लीमेंट से चाहें तो उसको फूड से भी गेन कर सकते हैं, फूड सोर्सेज से गेन कर सकते हैं, ताकि आपका विटिलिगो जो फैल रहा है एक तो वो कंट्रोल होना शुरू हो जाए, साथ ही साथ वो ठीक होना भी शुरू हो जाए। तो zinc के जो सोर्सेज होते हैं फूड के वो आपको मिल जाएंगे chana seeds में, वो चने जो होते हैं ब्लैक कलर के उसमें मिल जाएंगे, pumpkin seeds में मिल जाएंगे, sesame seeds में मिल जाएंगे, legumes में मिल जाएंगे। तो अगर आप ये चीज़ें अपने खाने में ऐड करते हैं तो आपको zinc एक फुलफिल अमाउंट में बॉडी में मिल जाएगा। जो zinc deficient हो रहा है, स्पेशली vitiligo पेशेंट्स में zinc deficient हो रहा होता है, कॉपर डेफिशिएंट हो रहा होता है, जितने भी रिक्वायर्ड मिनरल्स एंड विटामिन्स हैं जो आपके मेलानिन प्रोडक्शन में हेल्प कर रहे हैं, मेलानोसाइट्स को मेलानिन रिलीज करने में हेल्प करा रहे हैं, वो डेफिशिएंट हो जाते हैं। तो ये चीज़ें अगर आप ऐड करते हैं अपने खाने में, अपने फूड में, अपने डाइटरी रेजीम्स में, तो आपके विटिलिगो जो स्प्रेड हो रहा है, जो कंटिन्यूसली बढ़ रहा है, वो कंट्रोल होना शुरू हो जाएगा और धीरे धीरे विद प्रॉपर ट्रीटमेंट, मेडिसिन्स का प्रॉपर ट्रीटमेंट जो आपके ऑटोइम्यून डिसऑर्डर को ठीक करेगा, उसको रिवर्स करेगा, उसके साथ साथ तेज़ी से रिकवरी जो है आपकी फास्ट हो जाएगी। जो धीरे धीरे हो रही है या जो स्प्रेड आउट हो रहा है, अगर ये चीज़ें हैं साथ साथ और अगर आप एक ट्रीटमेंट सही ले रहे हैं, क्योर की तरफ ट्रीटमेंट ले रहे हैं, तो आपका ट्रीटमेंट इन डाइट को ऐड करके या इन फूड सोर्सेज को ऐड करके वो तेज़ी से रिकवरी की तरफ चला जाएगा और ये बढ़ेगा नहीं या स्प्रेड आउट नहीं होगा। कई बार ऐसा होता है कि पेशेंट का एक जगह ठीक हो रहा है विद आर मेडिसिन या कोई भी ट्रीटमेंट के साथ, लेकिन फिर क्या होता है कि किसी नई जगह पे वो दिखना शुरू हो गया थोड़े दिन बाद। तो अगर ऐसा हो रहा है that means आपकी बॉडी में कुछ चीज़ की डेफिशिएंसी है जो उसको बार बार रिकर कर रही है या बार बार होने दे रही है। तो अगर आप ये चीज़ें या सोर्सेज ऐड करेंगे विद प्रॉपर ट्रीटमेंट, तो एक तो ये स्प्रेड आउट नहीं होगा या बार बार रीअकर नहीं करेगा, क्योंकि आपकी बॉडी को जो रिक्वायर्ड है चीज़ें वो प्रॉपर अमाउंट में या एक प्रॉपर मात्रा में मिल रही है।
तो आपकी बॉडी जो डेफिशिएंट हो रही थी वो रिकवर कर रही है और ये बार बार आपको रीअकरेंस नहीं दिखेगी। तो अगर आपको किसी भी तरह का सफ़ेद दाग है, चाहे कितना भी पुराना है, चाहे किसी भी उम्र में है, तो आप हमें नीचे दिए गए नंबर पे फ़ोटोज़ भेजिए, नीचे दिए गए नंबर पे कॉल करके मेरे डॉक्टर से कंसल्टेशन लीजिए और उनसे सही गाइडेंस लीजिए, सही ट्रीटमेंट के साथ। आप हमें कॉल करें, फ़ोटोज़ भेजें और हमसे सही गाइडेंस लेके अपने विटिलिगो को ठीक करें और एक happy, confident, beautiful life spend करें और अपना कॉन्फिडेंस वापस पाइए। एंड जैसा मैं हमेशा बोलती हूँ, यू आर ब्यूटीफुल. किसी कोई क्या बोलता है कोई मैटर नहीं करता, आप क्या सोचते हैं, आपको कैसा लगता है वो मैटर करता है। सो आप हमें कांटेक्ट करें, हमसे कंसल्ट करें, फ़ोटोज़ हमें भेजिए, अपॉइंटमेंट लेके मुझसे मिलने आइए, मेरे डॉक्टर से कंसल्टेशन लीजिए और हमें कॉल करके बताइए कि आपकी क्या परेशानी है। So thank you and take care.